बिस्मिल्ला रख्मान रहीम असलाम अलेकम जैसा कि आपको अंदागा हो गया होगा कि कोई सेलिप्रेशन है तो मैं बहुत कुशी के साथ था जब शुकुन के साथ शेयर करी हूं कि मेरा चैनल नियर अबाउट वन एंड हाफ में मौनिटाइस हो गया है और मैंने फर्स्ट जून को अपलाइक किया था और नियर अबाउट टू डेस में यह मौनिटाइस हो गया तो यह खुशी है बहुत बड़ी जो हर यूट्यूबर की एक ख्वाइश होती है कि उसकी मेनत का फल मिले उसे के इसके 4000 आवर्स और 100,000 के बाप सब दोस्तों को का बहुत बहुत शुक्रिया इस खुशी के मौका पर मैं आज आपके साथ शेयर करी हूं एक खास रेसिपी यह है चिकन मंडी इसमें हमने चिकन के बड़े पीसिज लिये हैं जो वन केजी के करीब हैं इनको हमने एक टेबल स्पून सिर्के के साथ स रही हूँ यह अगर आप बना लें तो कोई भी रडबीन डिश जो है जैसे कपसा और यह मन्डी यह आप घर में भी अराम से बना सकते हैं यह ready mate मिलते हैं यह मसाले तो आप वह भी use कर सकते हैं लेकिन अगर कोई घर में बनाना चाहिए तो मैंने तमाम चीज़ें लेबल कर तकरीब ये मसाला लेंगे और चिकन के पीसिज आपने बड़े ही लेने हैं इसके साथ ये बड़े ही सब किये जाते हैं तो इसमें हम डालेंगे तक्रीबं तीन टेबल स्पून आयल जरूरी है क्योंकि ये चिकन को जूसी बनाएगा इसके साथ हम यह मिक्स कर लेंगे इसके साथ 2 टेबल स्पून लेमन जूस जाएगा और जाफरान जो है उसके कुछ दागे हम पानी में भी गोलेंगे तक इवन 2-3 टेबल स्पून के करीब तो अगर अगर अवेलेबल है तो जरूर डालें इस तरह हम यह तुमाम स्पाइसिस डाल के और यह सारी चीजें इस चिकन को मेरिनेट खूने के लिए रखतेंगे तकरीबन 40-45 मिनट के लिए फ्रिज में कवर करके अच्छे तरीके से मल के इसमें यह अब्सार्ब हो जाए मसाला लेमन जूस रूट डालें उसे चिकन का टीस्ट अच्छा आएगा और बेसिक की विज़ा से इसमें हलका सा खटा पनाता है तो लॉक्टांग की विज़ा से अभी तो मुझे अवेलेबल नहीं था इसले स्पाइस मिक्स में भी नहीं दिखा सकी तो आपको अगर वेलेबल हो तो जरूर डाले नहीं तो लेवन जूस टालने इसको हम तक्रीबन एक गंट तो इसमें चिकन रखते हैं और स्टीमर अगर ना भी हो तो इस तरह आप आराम से बना सकते हैं मेरे पास स्टीमर भी है लेकिन मैंने आपकी सहूलत के लिए बता दिया कोछ तो साथियों के पास नहीं होगा तो इस तरह इसके ओपर फॉयल पेपर लगा दें इस तरह यह च तकरीबन 3-4 मिनट इसके बाद इसको मीडियम डू लो कर देंगे तकरीबन 35-40 मिनट तक हमने यह टाइम इसे देना है बीच में एक दवाब 20-25 मिनट के बाद इसकी साइड टर्न कर दीजिएगा तो यह इतने टाइम में तकरीबन 35-40 मिनट में बेतरी इंगे चिकन गल जा स्टीम दी एक हम ने से उसे जाया नहीं करना उस पानी को ही हम यद्स अग्ए बन generous in ना प्राइसिक तो इसकी टूर अब उतानूर बगारा में बनाते हैं तो हम ने तो जायर एक गरो में नहीं है इस तरह तो हमारे पास तो हम इस्तरह भी तैयार कर सकते अगर आप ओवन में चाहें तो ओवन में भी आप इसे इसी तरह बना सकते हैं अब थोड़े से आईल में हमने थोड़े से ड्राइ नट्स ली हैं इसमें बदाम की छिलके उतार दी हैं, काजू है, किशमिश है अक्रोट भी ले सकते हैं अगर आपको परसांद हो तो इनको हम अलका सा ड्राइ रोस्ट कर लेंगे ड्राइ रोस्ट तो नहीं है, आउयल में हलका सा हम इने शैलो फ्राइ कर लेंगे इन डिशिस के साथ ये लाजमी डाले जाते हैं और अच्छे भी लगते हैं चिकन को आपने थोड़ी दे ठंडा होने देना है एक दम ही हमने उससे निकालते साथ फ्राइ नहीं करना वरना फिर वह ठीक नहीं होगा थोड़ी दे पांच मिनट के बाद उसको शैलो फ्राइ करें बहुत थोड़े आयल में और थोड़ी देर के लिए करना क्योंकि आल रेड़ी वह गल चुका है वहना वह तूटने लगेगा और सक्त हो जाएगा जल तो वह चुका है जस्ट हमने उसको एक छल्का सा कलर देना है बहुत ज्यादा नहीं पकाना गोल्डन कलर देके तो निकाल देना है अधिया जाती है तो मैंने यह रेस्पी ट्राइक भी की है कई दफा और मैंने कहां कि आप लोगों के साथ भी शेयर कर दूँ तो आप घर में भी से अराम से बना सकते हैं स्पाइस विक्स अगर गरमे नहीं बनाना चाहते तो यह मजार में रैडी मेट भी लिता है फैमस कमπनियों का अब भी यूज़ कर सकते हैं इनका टेस्ट ये यकनी जो है ये यूज की जाएगी उसमें अब एक मीडियम प्याज हमने ले लेना है जिसको हमने बिल्कुल बारीक काट लेना है जिस तरह हम आमरेट के लिए काटने हैं बड़े बड़े पीसिज नहीं काटने हैं इसमें आप जिंजर गार्ली का पेस्ट भी डालेंगे साथ एक टेबल स्पून और इसको हम हलका सा गोल्डन कर लेंगे अब इस स्टेज पर इसमें साबत मसाले डालने की कोई जरूरत नहीं क्यूंकि जो हमने स्पाइस मिक्स त्यार किया हुआ है वह और रैडियूस में सारी चीजें शामिल हैं तेज पात तो वही हम डालेंगे इसमें आप डाला जाएगा तीन मिर्चों का पेस्ट पेस्ट बनाके डालने उससे चावलों का टेस्ट भी अच्छा होगा और वह मुह में भी नहीं आएंगी अब दो टेबल स्पून इसमें मसाला डाल लेंगे यह अर्श पर जाइका जितना आप च चावलों के हिसाफ से आप एड़्जस्ट कर सकते हैं मैंने यह तक्रीबन लिये थे चेसो ग्राम चावल होंगी यह थोड़ी से हम यह किशमिश भी डाल देंगे स्टेज में इसके साथ तीन मिर्चों का पेस्ट बना के डालें काट के डालेंगे तो वो मुझ में आएंगी तो पेस्ट की शकल में वो चावलों में उसका टेस्ट आ जाएगा और यह बिल्कुल क्लीर चावल होते हैं अगर आपको इतफाक हुआ हो खाने का तो इसमें यह स्पाइसिज नहीं से आप एजस्ट कर सकते हैं अब थोड़ी देर डग देंगे जाब पानी में बॉयल आएगा तो फिर हम इसमें चावल डाल देंगे नमक वगरा चक लीजिएगा और नमक फिर आप एजस्ट कर लीजिएगा अब जिस स्टेज पे आपको पता ही है जैसे हम चावल बनाते हैं तो इनमें बबल्स बनना शुरू हो जाते हैं यानि यह चावल अब दम पे जाने के लिए त्यार है तो इस स्टेज पे अब हम इसमें थोड़े से ड्राइड नट्स जो हमने शैलो फ्राइड किये थे और थोड़ा सा फ्राइड आनियन डालेंगे गार्निश के लिए क्योंकि अब हमने इने दम देना है और इस टेज बे हम वो चिकन भी के पीसिस भी इसके साथ ही रखेंगे वो उससे उनके अंदर भी यह सारे फ्लेवर्स चले जाएंगे और वो नरम भी हो नरम और जूसी रहे हैंगे सॉफ्ट किसम के होंगे तरी मैंने एक टेवल स्पून एक से दो टेवल स्पून आप फ्राइड आनियन डाल लें इस पर और चिकन के पीसिस रख लें और जो जाफरान का वाटर हमने बनाया था उसमें हलका सा जर्दा रंग डालें थोड़ा सा और बहुत ज्यादा नहीं हलका सा इससे यह होगा कि कॉर्णर में आप थोड़ा थोड़ा डाल देंगे तो कोई कहीं कहीं से चावल बीच में से थोड़े येलो होंगे बहुत ज्यादा ना डालिएगा जैसे आप बरियानी बगरा के लिए करते हैं थोड़ा सा वह अच्छे लगते हैं फिर इस लसन के और जीडा पाउडर और नमक और लेमन जूस टाएगा ये सारी चीने डाल के तो हम इसे चटनी को तियार कर लेंगे अगर आप इस चटनी को थोड़े दिन ज्यादा के लिए सेव करना चाते हैं तो आप इसमें एक टेबल स्पून सिर्का भी डाल सकते हैं उससे फिर उसका टेस्ट भी इन्हेंस हो जाएगा और वो ज्यादा दिन तक ठीक रहेगी खराब भी नहीं होगी जीरा पाउडर इसमें डालेंगे और नमक बस यह चीजें डालके तो हमने यह चटनी बना लेनी है इन चावनों के साथ और यही सर्व की जाती है कपसव गैरा के साथ भी सर्व की जाती है तो इसको बनाना बहुत असान है और बड़ी टेस्टी बनती है इनके साथ यह लग करेंगे कि ये नार्मली इसी तरह सब किया जाते हैं इसके बाद आप इस पे बदाम पिस्ते कि श्विच जो भी हमने ड्राइ वो शेलो फ्राइ किया था वो डाल ले और साथ आप लेमन रख लें को खीरा टमाटर कचूमर सलाथ भी बना सकते हैं उन्हों ने तो जेतून भी जख्खा और तैसे तून ऑलिव के पीसिज भी होते हैं तो दई भी रख सकते हैं आप जो आपकी पसंद हो इस तरह आप बना सकते हैं अराम से घड़ में ये एक जबर्दस्टी टिश और मुझे उमीद है ये रस्पी आप सुरूर ट्राइ करेंगे और आपकी ये बहुत और मुझे अपनी फीडबेक जरूर दीजियागा कोमेंट के सूरत में और कोमेंट जरूर किया करें अगर आप लोगों को चैनल की मौनिटाइजेशन के मतलग कोई भी क्वेस्टिन वगारा पूछने हो तो आप मुझे कोमेंट पे पूछ सकते हैं मैं इंशाल्ला जरूर करूंगी और आपको इस दिल्से में थोड़ा गाइड भी करूंगी अगर जितनी मेरे पास इंफॉमेशन है तो मुझे अमीद है ये रेस्पी आप जरूर ट्राइग कीजिएगा और बताइएगा कि ये आपकी घर में कैसी बनी बजार में जाके जाहरा आजकर वैसे ही ला हो में उमर में रिस में सहत में बरकत देए